Gold and silver ETF के बारे में मैं जानकारी चाहता था कि इसको शेयर के थ्रू हम कैसे खरीद सकते हैं और रख सकते हैं अपने डीमैट में।
ओके, तो क्या आप नए इन्वेस्टर हैं या Gold ETF पहले आपने लिया है और कोई?
नहीं सर, नया इन्वेस्टर तो नहीं हूँ, मेरा डीमैट अकाउंट है पहले से, बट इसकी जानकारी थोड़ी सी कम है मेरे पास।
हम्म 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 Gold ETF और silver etf खरीदना चाह रहे हैं वंदना जी, इनको सलाह दीजिए क्या करना चाहिए, कैसे खरीदे अपने डीमैट के जरिए। और कोई अगर टॉप, हालांकि सारे अंडरलाइंग सबके Gold और Silver ही रहेंगे तो रिटर्न में तो बहुत ज़्यादा फर्क होता नहीं है, तो कोई भी ले सकते हैं, लेकिन कैसे खरीदे और क्या उनकी खूबियां और खामियां हैं ये बता दीजिए Gold ETF और silver etf की।
जी विश्वमोहन जी, सबसे पहले तो बधाई कि इनकी जो चॉइस है वो बहुत अच्छी है और ऑलरेडी ये डीमैट में ट्रेड कर रहे हैं तो इन्हें बहुत ज्यादा यहाँ पे परेशानी नहीं है। जानने की जरूरत है कि जो Gold ETF है वो Gold से बैक्ड होता है और उसकी जो वैल्यू डिराइव होती है वो एक ग्राम Gold की यहाँ पे होती है। तो बहुत लोग चाहते हैं ज्वेलर्स के पास फिजिकल में भी वो आ, कई जगह स्कीम है कि ग्यारह महीने का पैसा देते हैं, बारह महीने का ज्वेलर देता है, वो एसआईपी की तरह होता है। तो यहाँ पे आप म्यूचुअल फंड्स की तरह Gold ETF या silver etf को भी बाय करके एक एसआईपी की तरह आप अकाउंट को पूल कर सकते हैं और बाद में इकट्ठे आप यहाँ पे Gold बाय भी कर सकते हैं, जो वैल्यू आपको उस टाइम मिलेगी। तो सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे यूनिट क्या होता है, तो एक ग्राम Gold का यूनिट होता है। अभी अगर मान लीजिए कि बहत्तर हजार का यहाँ पे सोना है तो एक यूनिट आपको सेवेंटी टू हंड्रेड के करीब का मिलेगा Gold में। अगर Silver की बात की जाए यहाँ पे तो आप सौ रुपए से भी silver etf की शुरुआत कर सकते हैं, जो अभी रिसेंटली हुई है दो साल पहले इंडिया में, और इसमें भी पॉपुलैरिटी और वॉल्यूम अब जनरेट हो रहा है। और Gold ETF में आपको काफी सारे ऑप्शंस यहाँ पे हैं, चाहे वो आईसीआईसीआई का हो या कोटक का हो, काफी सारे बैंक्स यहाँ पे एक्सेस का है, यहाँ पे Gold ETF आप यहाँ पे ले सकते हैं। और एज एज अ इक्विटी आप शेयर जैसे होता है कि कैश में आप काम करते हैं कि आज खरीदा कल बेचा, इसमें लिक्विडिटी बहुत अच्छी है, आप जब चाहे यहाँ पे खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं। एग्जिट एंट्री लोड की बात नहीं है, ये एक्सपेंसिव होता है यहाँ पे म्यूचुअल फंड्स की तरह थोड़ा सा एक्सपेंसिव ये होता है as compare to other tools. तो ये एक खामी मुझे लगता है। बाद बाकी मुझे लगता है कि बहुत ही सुगम ये टूल है जिसके जरिए आप Gold और Silver में एंट्री कर सकते हैं। और जब आपको कॉन्फिडेंस आता है कि Gold ETF में अब आपने यहाँ पे बाइंग कर ली है, आपका एक पकड़ आ गया है, यहाँ पे ट्रेडिंग कर लिया है और एक मार्केट पे पकड़ है, इसके बाद आप धीरे-धीरे एक्सेल कर सकते हैं फ्यूचर्स और ऑप्शंस ट्रेडिंग में भी। तो कह सकते हैं कि ये पहली सीढ़ी हो सकती है डेरिवेटिव मार्केट में Gold और Silver में ट्रेडिंग करने की।
बिल्कुल, तो बहुत ही आसान और स्पष्ट भाषा में आपके सामने वंदना जी ने तमाम बातें रख दी। उम्मीद है कि आपकी शंका का समाधान हुआ होगा। चलिए।